Hello everyone and welcome to black magic of short tricks तो आज जो हम match की short trick को discuss करने वाले हैं बच्चों वो आपके सामने board पर लिखी हुई है जिससा कि आप लोगों नहीं demand किया था कि इससार question को हिंदी में भी लिखिये तो आज English Hindi दोनों में question को लिखा हुआ है algebra का एक बहुत basic और कई बार आया हुआ सवाल है जहां पर आपके सामने लिखा होता है a square equal to b plus c, b square equal to a plus c, c square equal to a plus b और आपसे 1 upon a, 1 upon a plus 1 upon 1 plus b, 1 upon 1 plus c का मान पूछा जाता है basic सा question है अगर हम इसकी approach के साथ जाएंगे तो आप क्या करेंगे यहाँ पर a square plus a कर देंगे, इस side a plus b plus c हो जाएगा a common लेने पर a plus 1 आपको प्राप्त होगा a plus b plus c, यहाँ से आप क्या करेंगे 1 upon a plus 1 की value निकालेंगे, जो a upon a plus b plus c हो जाएगी इसी प्रकार से आप इसकी value निकालेंगे यानि 1 upon B plus 1 की value निकालेंगे वो B upon A plus B plus C हो जाएगा इसी प्रकार से C की 1 upon C plus 1 की value भी आ जाएगी फिर आपको इन सबको add करना होगा solve करना होगा और ये बड़ा lengthy method हो जाएगा अब देखिए इसकी trick क्या है आपको एक चीज याद रखिए किसी भी number का square का मतलब होता है वह अपने आप से दो बार multiply हो रहा है A into A या फिर मैं कह सकता हूँ कि अगर मुझे इसकी value इसके sum के बराबर लानी है तो ये केवल एक ही condition में ऐसा होता है कब होता है? जब हम 2 का square ले ले या 2 को दो बार add कर दे बात हो ही रहेगी 2 का square मतलब 2 into 2 इसका मतलब 2 अपने आप से 2 बार add हो रहा है ये केवल इसी case में हो सकता है तो अब हमें पता चल गया कि जब भी हमारे सामने ऐसा case आए जहांपे square है और उसके बराबर में 2 value add on हो रही है तो हम एक बात आग बंद करके मान सकते है क्या कि अगर हम इन तीनों value को बराबर ले ले और 2 के बराबर रख दे तो ये condition true हो जाएगी यानि मैं कह सकता हूँ 2 का square बराबर हो जाएगा 2 प्लस 2 के और ये हर जगे satisfy करेगा तो अब हमें कुछ नहीं करना आप चाहे तो इसका सीधे 3 बार multiply कर दे क्योंकि ये सब की value के आएगी बराबर आएगी 1 प्लस 2 3 होता है 3 से 3 cancel हो जाएगा answer 1 हो जाएगा या आप चाहे तो इसको 1 बटे 3 प्लस 1 बटे 3 प्लस 1 बटे 3 properly करके भी solve कर सकते है पर इस तरीके से करेंगे अभी के लिए इतना ही अगर ये ट्रिक पसंद आई है तो इस वीडियो को like करें share करें अपने दोस्तों के साथ और अपने facebook वाल पे भी इसको share करें ताकि जादा से जादा लोग हमारे साथ जोर सकें अभी के लिए इतना ही thank you